इंडिया में होता है। democracy का मतलब आज मैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू ओपनली रख सकता हूँ। इस वीडियो में अगर मैं कुछ मेरे पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहूँ तो मैं रख सकता हूँ, मेरे पास फ्रीडम है, मेरे पास चॉइस है, मैं democracy में रहता हूँ, मेरी एक कंट्री जो है वो डेमोक्रेटिक कंट्री है। लेकिन कई देशों में ऐसा नहीं होता है, इसके लिए उन्हें democracy नहीं कह सकते। बहुत कंट्री ऐसी है जो ऑन पेपर डेमोक्रेटिक तो है, लेकिन उनके जो सिटीजन्स है उनको कोई भी राइट्स नहीं है। Hello and welcome back to yet another video. और आज हम बात करने वाले हैं अबाउट Political Science की। Political Science का ये पहला लेक्चर होने वाला है, जहां पर क्लास 10th Maharashtra board 2024 के लिए ये शुरुआत करने जा रहे हैं। पिछला लेक्चर हमने History के रिलेटेड लिया था और उसके अंदर काफ़ी सारी इंटरेस्टिंग चीज़ों के बारे में डिस्कस किया था। अब बारी है Political Science की, जहाँ पे आपका पहला Chapter है Working of Constitution, यानी कि भारत के संविधान के बारे में जानेंगे, कैसे वो काम करता है, क्या है उसके इंपॉर्टेंट पार्ट्स वगैरह, सारी कुछ चीज़ें इस Chapter के अंदर डिटेल में डिस्कस करने वाले। स्टार्ट करते हैं कुछ इंट्रोडक्शन से। The Indian Constitution has declared its objectives to establish a secular democratic republic. अब सेक्युलर और डेमोक्रेटिक रिपब्लिक क्या होता है? सेक्युलर यानी कि यहाँ पे कोई एक धर्म, मेजर धर्म नहीं होगा, किसी को अलग से ट्रीट, वीआईपी ट्रीटमेंट नहीं दी जाएगी। जैसे कि हम जानते हैं जो भी इस्लामिक स्टेट्स है वहाँ पे इस्लाम स्टेट रिलीजन होता है। क्रिश्चियन स्टेट जो क्रिश्चियन कंट्रीज है वहाँ पे क्रिश्चियनिटी क्रिश्चियनिटी जो है, क्रिश्चियनिटी वो होता है, वो ऑफिशियल रिलीजन होता है। इस्लाम स्टेट में इस्लाम ऑफिशियल रिलीजन होता है। लेकिन जो सेक्युलर देश होता है जैसे कि इंडिया है, वहाँ पे कोई एस्टैब्लिश्ड बोल नहीं सकते कि वो रिलीजन ही फॉलो करना पड़ेगा, सब अपने धर्म को फॉलो कर सकते हैं, कोई स्टेट का धर्म नहीं होता है। यानी कि इंडिया का एज अ होल कोई धर्म नहीं होगा। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक यानी कि यहाँ पे सारी चीज़ें democracy के हिसाब से होगी। पीपल के पास, जो भी लोग इंडिया के अंदर रहते हैं सबके पास अपने राइट्स होंगे और अपनी फ्रीडम होगी। Also, it has made extremely important provisions to ensure that the citizen get justice and their freedom is protected. ऐसे ऐसे क्लॉज संविधान में रखे गए, ऐसे ऐसे क्लॉज कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रखे गए जिससे ये इंश्योर किया जा सके कि सिटीजन को जस्टिस बहुत प्रॉपर तरीके से मिले और उनकी जो फ्रीडम रहे, जो उनकी स्वतंत्रता है वो प्रोटेक्टेड रहे। Indian Constitution is seen as the means through which a progressive developed society based on social justice and equality will be established. यानी कॉन्स्टिट्यूशन को एक प्रोग्रेसिव टूल की तरह से देखा गया है, जिसके थ्रू हमारा जो कंट्री है इंडिया है वो एक डेवलप्ड सोसाइटी बने, जहाँ पर सोशल जस्टिस और इक्वालिटी उनका जो दो मेन मोटो है। सो हर एक जो भी कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर बात की गई है उसमें हर जगह ये मेंशन किया गया है कि इंडिया के जितने भी पॉपुलेशन है सबको सोशल जस्टिस मिले, इक्वालिटी हो, जिसके थ्रू अगर ये दो अचीव हो जाता है तो ऑटोमेटिकली जो हमारी सोसाइटी होती है वो डेवलप हो जाती है। और इसी के बेसिस पे कॉन्स्टिट्यूशन में ये दोनों का क्लॉज रखा गया है, इक्वालिटी और सोशल जस्टिस। अब थोड़े इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आते हैं जो आप आंसर में कहीं भी फ्रेम करते वक्त यूज कर सकते हैं। The constitution came into existence या केम इनटू फोर्स ऑन 26 जनवरी 1950। कब आया था? 26 जनवरी 1950। इसके लिए हम रिपब्लिक डे बनाते हैं 26 जनवरी को। 26 जैन हम बनाते हैं रिपब्लिक डे, क्योंकि 26 जैन को हमारा <clears throat> कॉन्स्टिट्यूशन पावर में आया था on 26 January 1950, and since then the government has been working in accordance with the principles of Constitution. और उसके बाद गवर्नमेंट हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखा गया है उसके अकॉर्डिंगली ही वर्क करती है। इस चैप्टर में प्राइमरीली हम तीन पार्ट पे फोकस करने वाले हैं। पहला है democracy, सेकेंड है सोशल जस्टिस और थर्ड है जुडिशियल सिस्टम। यानी हम पहले democracy के बारे में जानेंगे, democracy के अंदर क्या राइट्स है लोगों के पास, दूसरा सोशल जस्टिस, सोशल जस्टिस कैसे मिलेगा लोगों को, क्या उसके लिए प्राविधान रखे गए हैं कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर, लास्टली जुडिशियल सिस्टम, क्या जुडिशियल सिस्टम कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एस्टैब्लिश की गई है। यानी अगर मुझे एक जस्टिस चाहिए, मैं चाहता हूँ कि आ, मैं किसी के ऊपर केस किया हो और मैं चाहता हूँ कि वो केस मैं जीतूँ या मैं मेरे को वो न्याय मिले, तो मेरे पास क्या ऑप्शंस अवेलेबल है। सबसे पहले मैं कौन से कोर्ट में जाऊँगा, फिर कहाँ जाऊँगा, फिर कहाँ जाऊँगा, फिर कहाँ जाऊँगा, ये सारी चीज़ें जुडिशियल सिस्टम में प्रॉपरली मेंशन्ड है, जो चैप्टर के अंदर हम आगे सीखेंगे। तो आज बात करते हैं फर्स्ट और वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट की, democracy. democracy के अंदर क्या है, चलो देखते हैं कौन से राइट्स हमें अवेलेबल है। तो democracy के अंदर फर्स्ट जो हमारा पार्ट है वो है इंट्रोडक्शन। जान लेते हैं कि क्या है political maturity. democracy के अंदर फर्स्ट पॉइंट जो हमारा है वो क्या है, political maturity. Political maturity क्या है देखते हैं। Democracy does not merely imply a representative structure. यानी ऐसे बोलने से हम democracy नहीं हो जाने वाले कि हम डेमोक्रेटिक है। ऑन पेपर हम democracy एस्टैब्लिश नहीं कर सकते, हमको कहीं ना कहीं democracy के जो प्रिंसिपल्स है जो ऑब्जेक्टिव्स है उसको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। जैसे कि इंडिया में होता है democracy का मतलब आज मैं मेरे पॉइंट ऑफ व्यू ओपनली रख सकता हूँ। इस वीडियो में अगर मैं कुछ मेरे पॉइंट ऑफ व्यू रखना चाहूँ तो मैं रख सकता हूँ, मेरे पास फ्रीडम है, मेरे पास चॉइस है, मैं democracy में रहता हूँ, मेरी एक कंट्री जो है वो डेमोक्रेटिक कंट्री है। लेकिन कई देशों में ऐसा नहीं होता है, इसके लिए उन्हें democracy नहीं कह सकते। बहुत कंट्री ऐसी है जो ऑन पेपर डेमोक्रेटिक तो है, लेकिन उनके जो सिटीजन्स है उनको कोई भी राइट्स नहीं है। तो democracy यहाँ पे पहला पॉइंट वही बोला है कि वो एक खाली रिप्रेजेंटेटिव स्ट्रक्चर नहीं होना चाहिए। The essence of representative system is to integrate the principles of democracy in actual practice. जैसे कि मैंने बोला कि ऑन पेपर नहीं, एक्चुअल में इंप्लीमेंटेशन करना है, और इसीलिए democracy तभी एक democracy कही जाएगी जब उनके जो ऑब्जेक्टिव्स है वो सही मायने में अप्लाई किए गए हो, राइट सही मायने में लोगों को दिए गए हो। Once this is done, democracy becomes an integral part of political life of the society. जैसे ही हमने हमारा जो ऑब्जेक्टिव है यानी कि सबको राइट्स देना शुरू कर दिया, तो democracy और पॉलिटिक्स ये दोनों साथ साथ में चलने लगेंगे और हमारे जो पॉलिटिकल सोसाइटी है, पॉलिटिकल लाइफ है, उसके अंदर democracy एक बहुत ही अहम हिस्सा बन जाता है। Accordingly Indian people have direct representation in the parliament. जैसे कि आप जानते हो कि हर जो इलेक्शंस होते हैं, लोकसभा इलेक्शन हर पाँच साल में एक बार होते हैं। अब हम जिसको वोट करते हैं वही जाके पार्लियामेंट में बैठता है, तो यानी हमारे पास एक डायरेक्ट कह सकते हैं कि राइट है, फ्रीडम है, हम चूज करते हैं जिसको, हम जिसको वोट देंगे वही जाके पार्लियामेंट में बैठेगा, यानी वो हमारा ही एक रिप्रेजेंटेटिव होगा, हमने ही उसे चुना होगा। State legislature and local government same state के लिए भी होता है। जब स्टेट का इलेक्शन होता है, फॉर एग्जांपल महाराष्ट्र का इलेक्शन हो रहा है, तो उसके लिए भी जब हम वोट करेंगे, हम जिसको वोट करेंगे वही जाएगा स्टेट के जो भी लेजिस्लेचर में है। और लोकल गवर्नमेंट यानी कि जो हमारी सिटी है, जैसे मुंबई है, तो मुंबई का अगर हम लोकल गवर्नमेंट जो बीएमसी का इलेक्शन होता है, बीएमसी के इलेक्शन के अंदर भी हम जिसको वोट देंगे वही बीएमसी काउंसिल में भी बैठेगा। तो यानी कि हमारे पास राइट्स है कि हम देश का, स्टेट का, यानी हमारे लोकल जो गवर्नमेंट है उसको भी हम चुने, वो हमारा रिप्रेजेंटेटिव हो। Holding free and fair elections at regular interval is important indicator of India's successful democracy. यानी कि एक democracy के अंदर अगर फ्री और फेयर और टाइमली, फ्री और फेयर यानी कि बिना कोई करप्शन के या कोई एक ही पार्टी हो बाकी सामने कोई हो ही ना, ऐसा कोई भी चीज़ ना होते हुए हमारे पास बहुत, इंडिया में देखते हैं तो कितने सारे पॉलिटिकल पार्टीज है, बहुत सारी ऑप्शन ही ऑप्शन है। साथ ही साथ हमारे टाइमली इलेक्शंस होते हैं, अगर हर पाँच साल में इलेक्शन होना है तो हर पाँच साल पे इलेक्शन होगा ही होगा।
ऐसा नहीं होगा कि भाई इस बार दस साल में एक बार होगा, नया कोई बंदा है उसने बोला अब बीस साल बाद होगा। पाँच साल में होना है, पाँच साल में इलेक्शन होगा ही होगा। इलेक्शन कमीशन बिठाई जाती है जो कि डेमोक्रेटिकली ये इलेक्शन को कंडक्ट करती है, और इसके लिए इंडिया को बहुत ही सक्सेसफुल माना जाता है democracy के मामले में, क्योंकि वो फ्री और फेयर इलेक्शन कराती है और वो भी रेगुलर इंडिकेटर पे, यानी कि टाइमली मैनर में हर पाँच साल में यहाँ पे इलेक्शन होता है जो कि एकदम फेयर तरीके से किया जाता है। The increasing participation of people in political process and political competition shows that India democracy has become successful to a great extent. अब यहाँ पे देखा जाए तो बहुत सारे नए लोग भी हैं जो पॉलिटिक्स में इंटर हो रहे हैं अपनी पार्टी के थ्रू या दूसरे पार्टी में एज अ मेंबर बन के, कहीं ना कहीं वो भी पॉलिटिक्स ज्वाइन करना चाहते हैं। और लोग जो एक्टिवली वोट करने भी जाते हैं इन पॉलिटिशियंस के लिए, जो हम लोग हैं जो हम वोट करने जाते हैं, ये जो पार्टिसिपेशन है पब्लिक का इन पॉलिटिक्स या टूवर्ड्स पॉलिटिक्स, ये कहीं ना कहीं और एक सक्सेसफुल इंडिकेटर बन जाता है इंडिया के लिए कि इंडिया एक बहुत ही सक्सेसफुल democracy है। अब दूसरा है राइट टू वोट। पहला था political maturity, यानी अब इंडिया इतना मैच्योर पॉलिटिकली हो गया है कि democracy एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट बन चुका है पॉलिटिक्स का। सेकेंड है right to vote. Indian constitution had made the provision of right to vote for adults. Adults यानी कौन? जो भी 18 प्लस है वो एडल्ट्स में आ गए, यानी 18 प्लस वाले को वोट करने का राइट ग्रांट किया गया। In the pre independence period several provisions existed which restricted the right to vote. India में हर एक एडल्ट को राइट करने का वोट है, वोट करने का राइट है। पहले ऐसा नहीं हुआ करता था। इंडिपेंडेंस के पहले कुछ ही लोगों को, अमीर लोग होने उनको ही राइट करने, वोट करने का राइट होता था। कई देशों में तो वुमेन्स तक को वोट नहीं करने का राइट होता था, लेकिन ये सब चीज़ अब हट चुका है। और इंडिया में तो बिल्कुल नहीं। इंडिया में हर एक एडल्ट को वोट करने का राइट है, चाहे वो गरीब हो, चाहे वो वुमेन्स हो, कोई भी हो, हर एक जेंडर, हर एक कास्ट, हर एक क्रीड, हर एक इनकम वाले को वोट करने का राइट है। All such provisions were cancelled after independence and the Indian Constitution guaranteed adult suffrage by giving the right to vote to equal. ठीक है, वोटिंग राइट सबको इक्वली दे दिए गए। हाँ, 21 years to both men and women above age of 21 years साल के बाद आप वोट कर सकते हो। The voting age was later reduced from 21 to 18, which gave opportunity to political participation to the young generation of India. यानी कि पहले 21 साल था, अब 18 साल हो चुका है। 21 साल तक पहले आप वोट कर सकते थे, मगर गवर्नमेंट चाहती थी कि यंग जनरेशन भी पार्ट रहे इलेक्शन कमीशन का, वोटिंग कर सके, अपने जो फ्यूचर के लीडर्स है उनको वो चूज कर सके।
इसलिए ये 21 का 18 किया ताकि ज़्यादा लोग वोट कर सके, ज़्यादा लोग अलग अलग चॉइसेस कर सके और एक आइडियल कैंडिडेट देश के लिए काम कर सके। Such provision have made in India the largest democracy in the world. India जो है आपने कई बार सुना होगा न्यूज़ वगैरह अगर आप देखते हो तो कि the world's largest democracy, India is the world largest democracy. तो इंडिया का पॉपुलेशन भी सबसे ज़्यादा है और इस पॉपुलेशन को हैंडल करते हैं हम डेमोक्रेटिकली बिना कोई सप्रेशन के, और इसलिए इंडिया को बोला जाता है the largest democracy in the world. India has the largest number of voters compare to any other democratic nation. सबसे ज़्यादा वोटर्स भी हमारे देश में है पूरे वर्ल्ड के अंदर। The change is not only quantitative but also qualitative as new political parties are emerging with the active support of young voters. अब ये खाली नंबर्स में नहीं हुआ है कि हम नंबर में ज़्यादा है इसके अलावा democracy अच्छी है, बल्कि क्वालिटेटिवली भी हुआ है। क्वालिटेटिवली इसलिए हुआ है कि बहुत सारी नई पार्टीज आती जा रही है। फॉर एग्जांपल पहले दो तीन चार पार्टी थी, आज सैकड़ों पार्टी है। कई लोग एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट भी खड़े होते हैं इलेक्शंस में और जीतते भी है। तो नई नई पार्टीज और नए नए लोग रोज़ ही पॉलिटिक्स में जुड़ रहे हैं, जिसके थ्रू हमारे पास ऑप्शंस काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है और आपस में पॉलिटिकल पार्टीज़ में कंपटीशन भी बढ़ रहा है कि भाई अगर आप अच्छा काम करोगे तो ही आपको लोग वोट देने वाले हैं, वरना अभी बहुत पार्टीज हो गई है, दूसरे को वोट मिल जाएगा, जो democracy के लिए बहुत ही अच्छी बात है। नेक्स्ट है decentralisation of democracy. Decentralisation of power is central to democratic government. Decentralization controls the misuse of power and also creates opportunity for political participation of common people. अब डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर यानी कि क्या, खाली सेंट्रल गवर्नमेंट सब डिसीजन नहीं ले सकती, यहाँ पे पावर्स बांट दिए गए हैं। सेंट्रल के पास कुछ पावर है, कुछ पावर स्टेट गवर्नमेंट के पास है, कुछ पावर लोकल गवर्नमेंट के पास है। जैसे कि आप जानते होंगे, अगर आपने पहले पिछले साल ये आपको रहा होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट होता है, उसका स्टेट गवर्नमेंट होता है, लोकल बॉडी होती है, म्यूनसिपल कॉर्पोरेशन, पंचायती राज, ये सारे के पास अपनी अपनी एक पावर है, अपने अपना एक बॉर्डर शेयर किए गए कि इस पार्ट में या इस रीजन में जो सुप्रीम पावर होगी वो इस पर्टिकुलर अथॉरिटी के पास होगी। उसके बाद अगर आ, समझो टैक्स के रिलेटेड चीज़ है तो लोकल बॉडी टैक्स अलग हो गया, सेंट्रल गवर्नमेंट टैक्स अलग हो गया, सबको अपना अपना शेयर मिलता है, अपना रेवेन्यू मिलता है, जिसके थ्रू वो अपना काम कर सकते हैं। इससे क्या होता है कि किसी एक हाथ में पावर नहीं होती है, बल्कि बहुतों के हाथ में पावर होती है, जिससे काम चलते रहे।
इसके फ़ायदे भी बहुत है और इसके नुकसान भी बहुत है, लेकिन फ़िलहाल हम उसके डीप में नहीं जाएंगे और यहाँ पे जो है उसी पे स्टिक रहेंगे। The directive principles of state policy include the provisions for democratic centralization. One such important provision is regarding empowering the self local self government, make genuine democratic governance a reality. जो मैंने अभी बोला कि लोकल सेल्फ गवर्नमेंट भी बनने लगी है, उसके पास भी पावर है, जिसके थ्रू democracy जो एक्चुअली में होनी चाहिए, जैसा एक आइडियल democracy कोई भी बंदा अगर सोच रहा है उसका एक ट्रू एग्जांपल इंडिया है, because यहाँ पे इतना डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ पावर किया गया है और इतने लेवल ऑफ गवर्नेंस बनाए गए हैं कि एक छोटा सा छोटा पार्ट भी एक गवर्नेंस के अंदर आता है। जैसे कि आज अगर हम बात करते हैं एक डिस्ट्रिक्ट है तो डिस्ट्रिक्ट का भी अपना एक गवर्निंग बॉडी है, उसके बाद उसके अंदर एक छोटा सा तालुका है, तालुका का अपना एक है, उसके अंदर एक सिटी है तो उस सिटी का एक अलग म्यूनसिपल कॉरपोरेशन है, यानी कि बहुत सारे गवर्निंग बॉडीज है और उसके लिए एक प्रॉपर और ट्रू डेमोक्रेटिक रिप्रेजेंटेशन हो रहा है। After independence, several attempts were made towards democratic decentralization. One such important attempt is 73rd and 74th Amendment to Indian Constitution, which gave a constitutional status to local self-governing institutions and also increasing their powers. अब 73rd और 74th जो अमेंडमेंट्स है, अमेंडमेंट्स यानी कि अगर पहले इंस्टीट्यूशन बन गया, ठीक है, हमने कॉन्स्टिट्यूशन लिख लिया, कॉन्स्टिट्यूशन बन गया, अब अगर उसमें कुछ चेंजेस करने हैं तो उस चेंजेस को हम बोलते हैं अमेंडमेंट। तो 73rd और 74th जो चेंजेस हुए थे indian constitution में, उन्होंने लोकल सेल्फ गवर्निंग इंस्टीट्यूशन, अब है right to information RTI 2005। Citizen empowerment is essential condition of democracy. It is necessary to create opportunities for citizens participation and interaction with the government. अब गवर्नमेंट ही खाली वन वे अपने को सारी चीज़ें बोल दे कि भाई चलो इतना टैक्स भरो, अब ये है ये है, खाली गवर्नमेंट ही बात करे तो it is not good for democracy. जनता अगर कुछ सवाल पूछना चाहती है गवर्नमेंट से, कोई एक आंसर जानना चाहती है, चाहे वो स्टेट के रिलेटेड हो, डिस्ट्रिक्ट के रिलेटेड हो, कंट्री के रिलेटेड हो, एक्सटर्नल अफेयर्स के रिलेटेड हो, इंटरनेशनल अफेयर्स के रिलेटेड हो, तो वो कैसे पूछेगी? एक वन वे कम्युनिकेशन हेल्दी चीज़ नहीं होती democracy के लिए, और इसीलिए ये right to information निकाला गया है, जिसके थ्रू हम एज एन आम आदमी right to information के तहत कोई भी क्वेश्चन गवर्नमेंट को पूछ सकते हैं। Citizens have right to know about the functioning of the government. The government of India gave right to information to citizens of India to ensure transparency and accountability, which are the hallmarks of good governance. यानी कि एक ट्रांसपेरेंसी रह गई। अगर हम क्वेश्चन कुछ पूछना चाहते हैं, जैसे अगर कोई एक नई स्कीम गवर्नमेंट ने लॉन्च की है, उसके रिलेटेड हम क्वेश्चन पूछना चाहते हैं, हम बिंदास पूछ सकते हैं यूजिंग आरटीआई, और गवर्नमेंट को with in the stipulated time उसका जवाब भी देना पड़ेगा।
Right to information has made government more transparent and has reduced the element of secrecy in the working of government. अभी कोई आ, लोचा वगैरह नहीं हो सकता, कोई सीक्रेसी नहीं रह सकती, आपस में ये लोग पैसे वगैरह नहीं खा सकते। बोलने के लिए ठीक है, लेकिन अभी भी होता है ये सारी चीज़ें। मगर अगर हर एक बंदा अगर राइट टू इन्फॉर्मेशन को अच्छी तरीके से समझ जाए और सवाल पूछना शुरू कर दे गवर्नमेंट से, तो गवर्नमेंट को उसका आंसर देना पड़ेगा और कहीं ना कहीं ये जो सीक्रेसी है जो गवर्नमेंट के अंदर मेंटेन होती है वो एकदम ही ख़त्म हो जाएगी और ट्रांसपेरेंसी से सारी चीज़ें हमें एज अ जनता पता चलेगी कि क्या क्या गवर्नमेंट कर रही है। After the year 2000, the whole approach towards the democratic reforms has changed. Democratic reforms are considered as rights to the citizen, यानी कि अब सिटीजन्स का हक के बेसिस से चीज़ें देखी जाती है। democracy तो ठीक है, लेकिन सिटीजन का हक क्या है, इस लिहाज से चीज़ों को देखा जा रहा है। Accordingly, citizens in India have got right to information, right to education, right to food security. यानी democracy के तो हमने सारे प्रिंसिपल्स अचीव कर लिए, लेकिन अब जो जनता चाहती है उसके लिए कुछ और बेटर सोचते हैं। तो क्या है, राइट्स इंट्रोड्यूस कर दिए। राइट्स यानी कि हक। पहला हक क्या है, इंफॉर्मेशन, आरटीआई जो हम पढ़ रहे हैं, यानी कि जनता को हक है सारी इंफॉर्मेशन जानने का। दूसरा एजुकेशन, जनता को हक है कि वो अच्छी शिक्षा ले, पढ़े। और लास्ट में फूड सिक्योरिटी, कोई भूखा ना सोए, इसके लिए right to food security. These rights have strengthened the democracy in India. इस राइट्स के चलते democracy जो है बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग हो गया है। तो इस वीडियो में बस इतना ही, democracy के रिलेटेड हमने सारी चीज़ें बात कर ली। नेक्स्ट जो दो पार्ट है, यानी जो हम टोटल तीन पार्ट पढ़ने वाले थे, पहला democracy है, बाकी दो जो पार्ट है वो आने वाले वीडियोस में हम कवर करेंगे। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो या आप मुझसे कनेक्ट होना चाहते हैं तो आप Instagram पे कनेक्ट हो सकते हैं। ये है मेरा Instagram आईडी, आप Instagram के थ्रू कनेक्ट हो सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप लिंक्डइन पे लिंक्डइन पे मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं। और बाकी कमेंट सेक्शन पे तो खुला ही है, कमेंट सेक्शन में आपको जो भी डाउट है या अगर आपको ये वीडियोस अच्छी लग रही है तो अप्रिसिएशन कमेंट्स डाल दीजिए, अप्रिशिएट कीजिए चीज़ों को, वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप नए आए हो, बेल आइकन दबाइए क्योंकि और ऐसे वीडियोस कंटिन्यूस अभी आने वाले हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।